अब हैलो दोस्तों मैं हूं मुकेस और स्वागत करता हूं आपका अपने यूटूब चैनल एक्जाम मेल पर जैसा कि हमने पिछले वीडियों में पढ़ा था आपके फिजिक्स के फर्स शेप्टर को और हमने उस वीडियों में जाना था कि प्रकास क्या होता है और प्रकास के गुण क्या होते हैं जैसे प्रकास सीधी रेखा में चलती है ठीक है प्रकास इलेक्ट्र माइग्नेटिक वे होती है तो जिसको चलने के लिए मात्यम कि आप सकता नहीं होती है तो यह सारी चीजिए हम पिछले वीडियों में जाने थे और आज हम जानेंगे इस सीरीज में बने रही है मेरे साथ जो भी चीजिए जानेंगे बिल्कुल सही तरीके से डिटेल में जानेंगे तो आज हम जानने वाले हैं सोर्सेस और लाइट के बारे में प्रकास के स्रोथ के बारे में तो आइए देखते हैं कि कौन गौन से प्रकास के स्रोथ होते हैं और क्या होते ह है प्रकासौक होता होते है तो देखते हैं ऐसी वस्तु में जो प्रकास का मज़ पारा हैं कि प्रकास क्या प्रकास का निकालती है उसी को क्या बोलता है तो देखिए रूप में देखते हैं सुर्य क्या है अपका प्रकास का थे शूर्य पृध्रीपप्रफ्रकास का सबसे रवामज्घ है। शूर्थ है। और ताघ्थी क्या आपकी श्टाइस ओभी प्रकास के शूरुथ है। एलेक्ट्रिक बल्ग घरों में उप्यों किया था है। यहीं क्या प्रकास का शूरुथ है। यह से भी हमको प्रकास मिलता है टॉर्ज फायर फ्लाइज में हम ऐसे कीड़े या एसे छोटी-छोटी मख्यों की बात करते हैं जो प्रकास उत्फन करती है जैसे जुगनु रात मुस्को आप जगमगाते होगे अकसर देखते होगे तो क्या है वो फायर प्लाइज है और आज हमको प्रकास मिलता तो इस शुचिजियों के बारे में आप समझ गए होगे आई है हम समझते हैं कि सोसे जोब लाइट को फर्दर क्लासिफाइड किया गया है क्या है उनका क्लासिफिगेशन आई उसको देखते हैं इसमें हम देखेंगे नेच्राल सोर्सेज आफ मौझूद ऐसे प्रकास के सो जो पैसे मौझूद हो उसको क्या बोलते है इंद जैसे गीब क्या है यह कि आण और क्या प्यास कता है और क्या प्रतिक में आपको मिझ श्क ऐद sn ranges की इन चोटे किड़े यान ही जुम्नु खो मत वह दो प्रति Southeast loads वाई लृष्ट की दैज़े ऑचिंप बना लाइगा प्राकृतिक प्रकास चुन हो जाएंगे और ऑर और यहां पर देखते हैं जैसे अकासी बिजली तो उसमें प्रकास दिखाई देता तो यहां पर वह भी क्या आजाएगा आपका वह भी आजाएगा प्रक्रितिक प्रकास दोत में अकासी बिजली तो यह सभी एक्जाम्पल से और नाम से आपको पता चल रहा होगा कि प्रक्रितिक प्रकास रोग क्या होता अब हम देखते हैं दुसरा इसका क्लासिफिएशन आइटी किस्टियों सोर्सेज और लाइट यान मानव निर्मित या क्रितिरिम प्रकास रोग नाम से आपको अस्पर शोरा होगा कि मानव निर्मित प्रकास रोग क्या होता ऐसे सोर्स जिसको मानव ने बनाया अब मानव ने जो सोर्स बनाया है उसको आप जानते होंगे ऐसे इलेक्ट्रिक बल कि एक्जाम्फर लेने क्या चाहा वाएगा है इंसां ने बनाओ उसको आप जानते भी होगे कि खोच किसमें ती थामसाल वा एडिचन हो क्या थी एक इसान थे और क्या मानों ने बनाए जैसे कैंडल आप बोल सकता है कि और यह आप नीचे कामेंट सेक्षिन करके बताइएगा तो यह हमने देखा कि सोर्सेज ऑफ लाइट का दो वर्गिकरण किस तरीके से हैं प्राक्रेटिक पुर्जा के प्रकास के स्रोत और महिसा क्या है कि प्राकास के स्रोतो कि प्रकास के स्रोते में अब प्रकास प्रकास के प्रकास Meerथ série के एक और प्रकास के स्रोत को हो कोटी प्रकास होता है जिद्धन प्रकास होगा तब यह सभी सनद स्टार्स एक्जामपल क्या हो जायागा सन इस्टार्स इलेक्ट्रिक बल्ब फायर फ्लाइज प्रेंडल यह सब क्या है ऐसे प्रकास के सोथ हैं इनके पास खुद का प्रकास होता है यह जलते हैं तभी जाके प्रकास उच्छित होता है इनके प्रस्क्राइब अब शुलते होरा हूगी यह सारे अधिक्ण के सोथ के बल्ब प्रmos4 अपल जिलते हैं तो किल अधिर वच्छी अशार bidding के से तो सोथ कि WOW कि अतव प्रेक्णis का प्र। परकास नहीं होता कि खुद का प्रकास ना होने का सेंस क्या है कि जो भी वस्त है आपके आसपास दिख रही है प्रकास शूरot को छोड़ कर वो सारी किसमें आती है अधित्त प्रकास रोग में आती है कि जैसे इस रूम में रखी अन्य वस्ते गया, जैसे टेबल, मेज, कुर्सी, आलमारी ठीकर यह सारी क्या आए अंगे प्रकास के सुरोत में बिक रही है इनके पास पुद खुद का प्रकास नहीं तो ऐसी वस्थे हो क्या बोलते हैं प्रकस और सकते हैं अब लगता कर दो उसके पास पूल करता है जिसके हमको लगता है कि उसके पास खुद का प्रकास है तो चंद्रमा भी क्या है उसके पास खुद का प्रकास नहीं है तो यहां हम समझ गया होंगे कि अब हम देखते हैं कि ऑप्टिकल मीडियम क्या होता है तो हम समझते हैं और यह भी जानते हैं कि प्रकासिक माध्यम क्या होता है प्रकासिक माध्यम में हम समझते हैं प्रकास जिन माध्यमों से होकर गुजरता है उस माध्यम को प्रकासिक माध्यम कहते हैं यहां पर आपको एक confusion आ रहा होगा एक word है यहां पर optical हम यहां पर प्रकास प्रकासिक माध्यां पढ़ रहा है तो यहां पर होना चाहिए light medium लेक्ना यहां पर optical यह नया वर्ड कहां से आ गया तो मैं इस वर्ड को फड़ा क्लियर करना चाहूंगा देखिए light की study जब हम physics में करते हैं तो उसको हम बोलते हैं optics यानि study of light is called optics in physics यानि physics में क्या कहा जाता है प्रकास के अध्यम को optics कहते हैं तो यहां पर प्रकासिक माध्यम का अध्यम कर रहा है इसलिए वर्ड यहां पर आ गया है optical medium तो इस सब्सें थोड़ा भी मतलब परिसान मत दोईएगा कि यह नया वर्ड तहां से आ गया है अब आप इसको स माध्यम होते हैं अब जानते हैं कि प्रकास को चलने के लिए प्रकास को चलने के लिए माध्यम क्या हो सकता नहीं होती है लेकि जब वो प्रकास चलता है तो बीच में धूल के कड या काच जल या अन्य माध्यम आते हैं जिससे उसको होकर गुजरना होता है तो हम देखते ह कि कौन से माध्यम उसको गुजरने देते हैं कौन से माध्यम नहीं गुजरने देते हैं उस अधार पे इन माध्यमों को बाटा गया जो बीच में प्रकास के रास्ते के बीच में आने वाले जो माध्यमों माध्यमों को बाटा गया है जिनको हम पढ़ने वाले हैं पारदर्सी माध्याम बोलते हैं ट्रांस्डिंसर्ट मेडियम और पारदर्सी माध्याम होता है तो अधिकांस यान ऐसा माध्याम जिनसे प्रकास आर पर्षेख उपले तरुमि को अभी आप हैं इसमाध्याम आदिकांस सकते हैं एक्जांपल के रुब में आ29 ग्लास कांच से भी और वाटर यह क्या है जब यह प्रकास चलती है तो यह बीच में आ सकता है जल्भी आ सकता है तो यह ऐसे मेडियम है जो प्रकास को आर पार चले जान देते हैं यानि such type of medium which allows to light pass through them is called transparent medium यानि यह क्या है air glass water क्या है ऐसे medium है जो प्रकास को अपने से होकर गुजरने देते हैं और प्रकास उसे आर पार चला जाता है पार चला तक पहुंशाये उसी को पार दर्सी माध्यम यहां नाम से आपको पता चल रहा होगा जहते हैं थोड़ा सा फाट घर कर ऐसे माध्यम नासे माध्यम जिसे होकर प्रकास का कुछ भाग आर पार ज diarrhea पार जाता है अर नि नहीं ना में जड़ा सा जो रहा है अल्प तो ऐसे मांधिन को क्या होता है आसे बहूता है अदिते हैं आफ जिसकी बहले माध मुड़कस प्रडर्ल जी माध्य कोयार हो सकते हो Germans कोभ बैपर देखते हुगे यसे प्रक्रस कोई पेपर हो उसके ओयल लगा लिए तो आप देखते होंगे उस साइड पर की वस्ती हलकी हलकी दिखाई देने लगती है जैसे एक्जांपल के रूप में क्या हो गया ओली पेपर और क्या हो सकता है अगर सुध्य कर्दम काथ्य मलगता ररिण होता है फौर्णध मेद्ट मीति वत क्या होता है अलगब busy मांधियम ब्रकास को अंग यो twin को तो यह अल्ग पारदर्सी भी आप समझ गया होंगे, अब अगले नमबर की बात करते हैं, लास्ट, और पारदर्सी माध्या, आप जानते हैं कि किसी बहट के आगे और लग जाने से उसका अनर्थ हो जाता है, तो पारदर्सी के आगे और लग जाने से उसका अनर्थ हो गया, यानि यदि फो पार तक नभी जा पा यगा इसको बहुत says आ Suffering राश्टे में आने वाले ऐसे माद्य जो प्रकास को कि आगा पर नहीं जाने ले यहां ए देते हैं जैसे और हां नहीं जैने देते हैं तो एसे बोड क्या बोलते हम और प्रकास किसेबिक और मैं इसे खड़े हो जाओ तो ऐसे प्रचाइं मिन्ति हैं तो आपको ये तीन चीज है बिलकुल सही तरीके समझ में आ गई होगी कि प्रकास्तिक माध्यम क्या होते हैं और इनके तीनों ये जो हैं ये चीजें समझ में आ गई होगी। अब हम देखते हैं कि rays of light क्या होती है और beam of light क्या होती है यानि प्रकास किरण क्या होता है और प्रकास पुंज क्या होता है जिसको किरण पुंज भी बोलते है रे ओफ लाइट प्रकास किरण रे यानी किरण क्या होती है तो हम जानता है प्रकास सीधी रेखा में चलता है हम यह जानता है कि क्या है प्रकास सीधी रेखा में चलता है और जिस सीधी रेखा में चलता है उसे प्रकास क्या बोलता है प्रकास किरना प्रेंग प्रकास एवर चाहिए आपको बता था सिएसे चलता आ यिक आ piece सैंगे और प्रकास क chilres को डेखने तो बींगा agrad है नि प्रकास कुछ्च प्रकास पूंचु से आपको लगगा होगा कि इसमें प्रकास किरणों के एक सम्हूं की बात की जा रही है यानि प्रकास किरणों के सम्हूं को क्या बोलते हैं प्रकास पूंचु बोलते हैं प्रकास क्यूंज चूका मतलब यह एक प्रकास की केंट के लिए से अधकर यह क्या है प्रकास पुझ है अगर मैं आपसे पूछ हूं कि जब आप टॉर्च जलाते हो तो वहां पे क्या मिलता है आपको रे ओफ लाइट मिलता है या बीम अप लाइट मिलता है तो आप क्या बताओगे कि हमको क्या मिलता है बीम अप्लाइट मिलता है क्योंकि उसमें बहुत सारी प्रकास की किर्णे निकलती है ठीक है तो आप प्रकास खिरण और प्रकास पुंज में अंतर समझ गया होंगे और प्रकास पुंज में हम देखते हैं कि की तरह के प्रकास प सभी केड़े क्या होगी एक दूसरे के समांतर होना क्या मतलब होता है कि उनके बीच में जो डिस्टेंस हो वह बराबर हो यह वह बराबर हो तो आधिक से जब क्रकास के बढ़ेंगी आगे कि या demands को समांतर प्रकाश पून्ज बोलेंगे और मिलती हैं जैसे हैं 5 प्रकास कीड़के आउंगी किसी एक बिंद उपर मिलती है तो ऐसे प्रकास के समों को क्या बोलता है अब इसारी प्रकास कुझे बोलता है ठेक है कन्वर्जेंट बीम आप लाइट और अब इसारी प्रकास कुझे इसको बोलता है इसे भी थै इसे लेकरियों को समझ पा रहे हों प्रकास को जा रहे हैं अम्रों से प्रकास करें सारी प्रकास कुलते हैं तो आज के टॉपिक में बस इतना यह और मुझे उम्मीद है कि सारी से आप समझ गया होंगे इसी हमने जाना कि वह 캐ism मुझे है कि यह सारी चीज है कि संद में और यहीं कोई QO करेंेगा और आज कि वीडियों में वां इतना है तब तर के लिए मुझे ज़ी Kjonal मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ धन्यवाद